एकनाथ शिंदे ने हिंदुत्व का मुद्दा सही से चला या फिर उद्धव ठाकरे अभी भी जनता के दिलों में?
शिंदे गुट का कहना है कि जो हिंदुत्व का मुद्दा था उससे रिलेटेड जो मुद्दे थे उससे उद्धव गुट हट गया।
जी। हम्म।
शिंदे जी कह रहे हैं हम उस पर चल रहे हैं। लड़ाई इसी बात की तो है कि असली कौन, असली कौन।
बाला साहब ठाकरे के बारे में बात करें, हिंदू हृदय सम्राट कहा जाता था, अगर मैं उनकी बात करूं और एकनाथ शिंदे के हिंदुत्व की बात करूं, क्या अहम चीज लगता है कि हाँ ये चीज जो है एकनाथ शिंदे ने पकड़ लिया है?
तो शिंदे गुट का कहना है कि हम वो बातें कर रहे हैं जो बाला साहब ठाकरे करते थे और उनके जो पुत्र हैं उद्धव ठाकरे, वो बातें वो नहीं कर रहे हैं।
हम्म। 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 बाला साहब ठाकरे पर आपने एक खुलासा किया।
बाला साहब ठाकरे जो है उनकी जो छवि है तो हार्डकोर हिंदू के रूप में है, बल्कि ऐसा नहीं है।
हम्म। अभी नवनीत राणा के जो बीजेपी का प्रचार प्रसार करने अमरावती पहुंची थी, उस रैली में कुर्सियां चली और काफी हंगामा हुआ।
उद्धव ठाकरे से तत्कालीन जो मुख्यमंत्री थे सीधी टक्कर ले ली उस मुद्दे पे।
Maharashtra के विधानसभा चुनाव में एआईएमआईएम का क्या रुख रहा है?
मुस्लिम समाज को भारत का जो राजनीति है या जो स्टेट्स की राजनीति है उस हिसाब से उनको वो नहीं दिया जा रहा, उनका वो रिप्रेजेंटेशन नहीं है।
हम्म। इस बार अगर बीजेपी अलायंस जीतती है तो फडणवीस साहब या एकनाथ शिंदे साहब?
शिवसेना शिंदे गुट को अगर ज़्यादा सीटें मिल गई और साथ में उनको सपोर्ट एनसीपी ने दे दिया तो वो बोलेंगे कि हमारा कंसोलिडेशन, ये सियासी सियासी आकलन।
हम्म। हम्म। हाँ, ये तो सियासी आकलन में रहेगा। Maharashtra विधानसभा चुनाव के प्रचार प्रसार का आज आखिरी दिन था। सभी राजनीतिक पार्टियां दमखम लगा चुकी हैं, खेल चुकी हैं जो खेलना था, जो फैसले सुनाने थे वो फैसले भी सुना लिए गए हैं। लेकिन अब यहां सवाल है कि इस बार जनता अपना फैसला क्या सुनाएगी। इस बार यह भी सवाल है कि क्या बीजेपी अलायंस एक बार फिर चुनावी मैदान में जीत जाएंगी या फिर दूसरी तरफ कांग्रेस अलायंस अपना कुछ नया दांव खेलकर जनता का विश्वास जीतेगी। ये सारे सवाल हैं। लेकिन इस बीच अब सवाल यह भी है कि अगर बीजेपी अलायंस जीतती है तो क्या इस बार एकनाथ शिंदे की सरकार आएगी या फिर फडणवीस जी को मौका दिया जाएगा जो पहले मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं, या फिर कोई और होगा। ये सारे सवाल का जवाब आज हमारे साथ हमारे वरिष्ठ पत्रकार pawansharma देंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत है सर। आप आज हमारे बीच हैं और आज आपके साथ जो अनुभव हम साझा करने वाले, जो खुलासे जनता के सामने आने वाले हैं, उन्हें काफी बारीकी से सुनना भी चाहिए। सबसे बड़ा सवाल, एकनाथ शिंदे ने हिंदुत्व का मुद्दा सही से चला या फिर उद्धव ठाकरे अभी भी जनता के दिलों में है, क्या लगता है?
इसके रंजना, ये सारे फैसले जो आप कह रहे हैं कि क्या होगा, ये तो जनता करेगी और वो वोट के माध्यम से करेगी।
जी बिल्कुल। हम्म।
और जो ये वोट की चोट है ये बड़ी गहरी होती है, जनता बड़ी समझ रखती है।
हम्म।
अब Maharashtra के संदर्भ में भी ऐसा ही है। जहां तक आपने सवाल किया आगे, तो उसके मूल में जाना चाहिए।
जी।
मूल क्या है कि Maharashtra में क्या है, हिंदुत्व का मुद्दा बड़ा है, दो पार्टियां हैं, शिवसेना है और साथ में हमारे पास एनसीपी है, दो धड़ों में बंट चुकी है।
जी। जी। बिल्कुल।
और उनका कहना है, दोनों का एक दूसरे पर आरोप है कि अपने जो कोर मुद्दे थे उनसे वो हट गए।
हम्म।
शिवसेना की बात करें, शिंदे गुट का कहना है कि जो हिंदुत्व का मुद्दा था उससे रिलेटेड जो मुद्दे थे उससे उद्धव गुट हट गया।
जी। हम्म।
शिंदे जी कह रहे हैं हम उस पर चल रहे हैं। दूसरी तरफ क्या है, अजित पवार कह रहे हैं कि जो असली हमने मुद्दे जनता के लिए किए थे वो हम अजित पवार गुट हम चला रहे हैं, हम उसको आगे बढ़ा रहे हैं। उनके साथ ज्यादा उनके पार्टी के नेता भी हो सकते हैं, शरद गुट के पास कम है।
हम्म।
उनका कहना का लड़ाई इसी बात की तो है कि असली कौन, असली कौन।
हम्म। अच्छा, ये दो मुद्दे, एकनाथ शिंदे मुख्यमंत्री के तौर पे दो फैसले काफी अहम माना जा रहा है उनकी सरकार के लिए। एक था जो लाडली बहन योजना जो मध्य प्रदेश में चली, वो वापस वहां पे Maharashtra में उनको लागू किया गया। दूसरी चीज जो सबसे खास बात है, जो हिंदुत्व का मुद्दा रहा है, गाय को, गौ माता को राष्ट्रीय पशु के उन्होंने ऐलान कर दिया। तो ये जो दो मुद्दे खासतौर पे इलेक्शन से पहले दो मुद्दे लेकर आए, इसका कितना असर पड़ेगा, आपको क्या लगता है?
ये जो मुद्दे हैं, देखिए जो शिवसेना है, शिवसेना का क्या लड़ाई क्या है, दोनों गुटों के बीच में लड़ाई क्या है?
जी। हम्म।
लड़ाई ये है कि जो उसके संस्थापक हैं आदरणीय बाला साहब ठाकरे जी, उनके सिद्धांतों पे कौन चल रहा है, ये लड़ाई है।
हम्म। बल जी। जी।
शिंदे गुट का कहना है कि हम असली हैं और हम हुए, और कॉम्प्रोमाइज जो है वो उनके बेटे ने किया, उनके उस गुट ने किया।
हम्म। हम्म।
तो यही इसी इसी मुद्दे को धार देने के लिए और स्ट्रांगली धार देने के लिए जो मुख्यमंत्री हैं वहां के एकनाथ शिंदे जी, उन्होंने जो आपने बात कही कि गाय को घोषित करने वाली बातें हो, चाहे बाकी राष्ट्रीय राष्ट्रीय पशु घोषित करने वाली बात हो, लाडली बहन योजना हो, तो ये ऐसे मुद्दे हैं कि देखिए जो लाडली बहन योजना की अगर बात करूं, वो मध्य प्रदेश में बड़ा सक्सेसफुली हो चुका।
हम्म। जी। हम्म। गौ माता को राष्ट्रीय पशु और इसके बाद और लाडली बहन योजना, दो मुद्दे। हम्म।
तो वहाँ की जो लड़कियां हों चाहे वहाँ की माताएं बहनें हों, वो सीधा कनेक्ट करती हैं उनसे और बड़ा गहरा जुड़ी वो उस योजना से।
बाला साहब ठाकरे के बारे में बात करें, हिंदू हृदय सम्राट कहा जाता था, अगर मैं उनकी बात करूं और एकनाथ शिंदे के हिंदुत्व की बात करूं तो दोनों में अगर फर्क देखा जाए तो क्या अहम चीज लगता है कि हाँ ये चीज जो है एकनाथ शिंदे ने पकड़ लिया है जो बाला साहेब ठाकरे का था, जो उद्धव ठाकरे नहीं पकड़ पाए। हिंदुत्व का तो मुद्दा है, लेकिन खास मुद्दे कौन से हैं उनके अंदर के?
आ, मुद्दा ऐसा है रंजना कि जब पार्टी टूटी या जो चीज़ें शिवसेना जो थी पार्टी टूटी, तो शिंदे गुट का दावा है कि बाला साहब ठाकरे जिसके प्रति आग्रही थे, जो मुद्दे थे, जैसे कांग्रेस एक ऐसी पार्टी रही है कि ऐसा बोलते हैं कि वो मुस्लिम तुष्टिकरण करती है, उसके खिलाफ थे बाला साहब ठाकरे कि तुष्टिकरण वाली राजनीति नहीं करनी हमने हमने नहीं।
हम्म। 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 जी।
और उद्धव गुट जो है वो उसी महाआघाड़ी में शामिल है जिसमें कि कांग्रेस भी है, जिसमें कि समाजवादी पार्टी भी है, बाकी दूसरी पार्टियां भी हैं, जो कि कुछ पार्टियां ऐसी हैं उसमें कि वो धर्म की राजनीति करती हैं, कि उनका उनका कहना है कि बीजेपी का आरोप दोनों तरफ लगता है कि हिंदुओं की बात करते हैं वो पोलराइजेशन की बातें हो जाती हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
कुछ मुद्दे भी ऐसे आते हैं चुनाव के दौरान कि पोलराइजेशन हो गया, तो अगर बात करें बटेंगे तो कटेंगे और एक हैं तो सेफ हैं, वो क्या है?
हम्म। हम्म।
तो वो उनका आरोप है, विपक्ष का आरोप रहता है कि ये पोलराइजेशन की राजनीति है, ये जो हिंदू वोट बैंक है उसको पोलराइज करने की बात है।
हम्म। हम्म।
दूसरी तरफ जो है सब कुछ करके दूसरे भी हैं, एक तो A I M I M party है जो बिल्कुल असदुद्दीन ओवैसी स्पष्ट रूप से कहते हैं कि जो जो मुस्लिम समाज को सब लोग जो है अवॉइड कर रहे हैं, उसको मेन राजनीति में नहीं ला रहे हैं, तो वो तो वो तो नहीं, वो वो मतलब सवाल ये कि वो किसकी राजनीति कर रहे हैं?
हम्म, असदुद्दीन ओवैसी। हम्म, जी, जी, जी। टारगेट कर रहे हैं और ये तमाम मुद्दे। हम्म।
क्या वो सभी जातियों की राजनीति कर रहे हैं? क्या वो सभी धर्मों की राजनीति कर रहे हैं? ऐसा नहीं है।
हम्म।
स्पष्ट रूप से वो किसकी राजनीति कर रहे हैं?
हम्म।
तो वो जो पोलराइजेशन है उसी तरह से सिर्फ वो मुद्दे फेंके जाते हैं, मुद्दे फ्लोट किए जाते हैं और बातें की जाती हैं कि हम ये करेंगे और वो करेंगे।
हम्म।
सभी राजनीतिक पार्टी अपनी तरफ से करती हैं।
बाला साहब ठाकरे पर आपने एक खुलासा किया और हम चाहेंगे कि वो दर्शकों को आप खुलासा करके बताएं कि आखिर वो एक चीज क्या है जो बाला साहब ठाकरे के बारे में शायद किसी को नहीं पता। बतौर पत्रकार आपने जो चीजें देखी है, जो अनुभव किया है, जो आपको पता है, वो हमें बताएं।
नहीं, इसमें कुछ भी खुलासा करने वाला मामला नहीं है।
हम्म।
अगर आप बाला साहब ठाकरे के बारे में पुस्तकें पढ़ेंगे और बाकी भी चीज़ें अगर पढ़ेंगे तो आपको ये चीज़ें समझ आ जाएंगी।
हम्म।
मैं आपको एक दो एग्जांपल बता देता हूँ कि बाला साहब ठाकरे जो है उनको हिंदू हृदय सम्राट समझा जाता है, उनकी जो छवि है पॉलिटिकल छवि, तो वो एक हार्डकोर हिंदू के रूप में है, बल्कि ऐसा नहीं है।
जी। हम्म।
वास्तविकता ये है कि उनके साथ जो उनका स्टाफ रहा है पर्सनल, आपको मैं बताऊं अगर, उसमें ज़्यादा मेरे को नाम अभी याद नहीं आ रहे, पर जो उनके बार्बर रहे हैं, जो उनके नाई रहे हैं, जो उनकी दाढ़ी या कुछ काम करते थे, जो उनके साथ जुड़े थे, वो वर्षों उनके साथ जुड़े रहे और वो एक मुस्लिम थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये बहुत हैरानी की बात है। और भी ये एक ही व्यक्ति की बात नहीं कर रहा हूँ, और भी उनके पास से आते थे, सभी लोगों को, सभी समुदाय के, सभी धर्मों को लोगों को सुनते थे। पर छवि क्या है जो आप आप और हम पढ़ते हैं या जो समाज में फ्लोट होती है, यही स्थिति योगी आदित्यनाथ के साथ भी है।
जी, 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 जी। हम्म। अभी नवनीत राणा के जो बीजेपी का प्रचार प्रसार करने अमरावती पहुंची थी, उस रैली में कुर्सियां चली और काफी हंगामा हुआ, अल्लाह अकबर के नारे लगे। इस पर आपका स्टैंड क्या है कि ये जो चीज़ें, क्योंकि ये पहली बार नहीं है, कई कई बार ऐसे नेता हैं जो भाषणबाजी करते हैं और इस बीच कई बार विवादित बयान भी दे देते हैं, लेकिन ये सारी चीजें अल्लाह अकबर के नारे लगाना, इस पर आपका क्या स्टैंड है?
आपको विषय क्या है, उसका बैकग्राउंड है, उसके पृष्ठभूमि है इस मुद्दे की।
हम्म।
नवनीत राणा सांसद रह चुकी हैं, इस बार वो 2024 में चुनाव नहीं जीती, अमरावती से वो आती थी सांसद और बहुत वोकल रही हैं संसद में, बहुत अच्छे तरह से मुद्दे उठाती हैं।
हम्म। जी बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो अब क्या है कि एक हनुमान वाला विवाद था, हनुमान वाला विवाद था जिसपे वो मुखर हो गई।
चालीसा जी। हम्म।
उन्होंने उद्धव ठाकरे से तत्कालीन जो मुख्यमंत्री थे सीधी टक्कर ले ली उस मुद्दे पे। उन्होंने कहा कि मैं मुझे अपने धर्म पे बात है और सब हनुमान चालीसा वाला आप जानते हैं पृष्ठभूमि उसकी सब कुछ करके।
जी। हम्म। हम्म।
तो दूसरे पक्ष को जो दूसरे धर्म के लोग हैं उनको बोला कि ये कोर हिंदुत्व वाली बातें कर रही है, अपने मुद्दे की बातें कर रही हैं, तो अगर ये इस मुद्दे को उछाल रही हैं तो हम भी अपनी बात रखेंगे।
हम्म। हम्म।
तो ड्यूरिंग इलेक्शंस रैलीज ऐसे विषय होते हैं।
अच्छा, असदुद्दीन ओवैसी पर मैं बात करूंगी। Maharashtra चुनाव में, Maharashtra विधानसभा चुनाव में एआईएमआईएम का क्या रुख रहा है? क्या इस बार आपको लग रहा है कि Maharashtra की जनता के बीच उनकी एक अच्छी खासी जगह बन गई है, ऐसा आपको लगता है?
देखिए, जो उनकी पार्टी है वो कोशिश करती है।
हम्म।
उनका मूल मुद्दा जो है वो ये है कि मुस्लिम मुस्लिम समाज को भारत का जो राजनीति है या जो स्टेट्स की राजनीति है उसमें जो पॉपुलेशन के हिसाब से या रिप्रेजेंटेशन रिप्रेजेंटेशन जो प्रतिनिधित्व है उस हिसाब से उनको वो नहीं दिया जा रहा, उनका वो रिप्रेजेंटेशन नहीं है, ये उनका कोर मुद्दा है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
और उनका ये कहना है कि जो आ, आ, मुस्लिम जो वोटर हैं वो जो वोट देते आए हैं उन्होंने उनको झूठा वादा किया है इतने वर्षों में।
हम्म।
उनका इशारा जाहिर तौर पे कांग्रेस की तरफ रहता है, समाजवादी पार्टी की तरफ रहता है कि इन पार्टियों ने वोट लिए पर उनके विकास के लिए कुछ नहीं किया।
आखिरी सवाल, इस बार अगर बीजेपी अलायंस जीतती है तो फडणवीस साहब या एकनाथ शिंदे साहब, किनके हाथ में कमान जाएगी या कोई और चुनाव होगा? दूसरी तरफ अगर कांग्रेस अलायंस जीतता है तो क्या उद्धव ठाकरे को जगह मिलेगी?
देखिए, आप आप ये इफ एंड बट वाले सवाल हैं सारे के सारे।
हम्म।
इफ एंड बट वाले सवाल इसलिए हैं क्योंकि अभी ये सामने ही नहीं है कि किसको ज़्यादा सीटें मिलती हैं।
हम्म।
पॉलिटिक्स की कहानी मैं आपको बता दूं, राजनीति कैसे चलती है।
हम्म।
राजनीति मेजोरिटी पे चलती है।
हम्म।
अगर बीजेपी को ज़्यादा सीटें आएगी तो बीजेपी का दावा रहेगा कि हमारा मुख्यमंत्री हो।
हम्म।
शिवसेना शिंदे गुट को अगर ज़्यादा सीटें मिल गई और साथ में उनको सपोर्ट एनसीपी ने दे दिया तो वो बोलेंगे कि हमारा कंसोलिडेशन, ये सियासी सियासी आकलन।
हम्म। हम्म। हाँ, ये तो सियासी आकलन में रहेगा।
इस बार का चुनाव अगर हम बात करें तो जनता जो है क्लियर कट भी नहीं करती है और ऐसा नहीं आता कौन सा मुद्दा चल पड़ा है ये भी दिखेगा।
जी।
सारी सारी आपकी बातें तेईस तक का इंतजार करना पड़ेगा।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आज आप सबके सामने हमारे pawansharma जी थे जिन्होंने एक अच्छा खासा अनुभव पत्रकारिता में दिया है। तो आज आपने बारीकी से सारी चीजें समझ ली, जान ली। अब कमेंट बॉक्स खुला है, राय देना ना भूलें। फिलहाल के लिए इतना ही, हमारे साथ बने रहे।
VK NEWS, राष्ट्र के नाम।